ये कहानी तब की है जब बड़े ही होसले और उत्साह के साथ राम जी की वानर से न रावन को हराने और माता सीता को मुक्त करवाने के लिए राम जी के साथ श्री लंका की ओर बढ़ रही थी वो जब आगे बढ़ रही थी तो विशाल समंदर देख कर रुप गई फिर लक्षमन ने राम जी को एक बान दिया जिससे वा पूरा समुद्र सूख जाता लेकिन फिर जैसे ही श्री राम जी ने तीर कमान संभाला उतने में समुद्र देव जी उनके सामने प्रकट हुए प्रभु कृपया ऐसा ना करें आप भली भात ही जानते हैं कि आपके इस बान से सारा समुद्र पल भर में सूख जाएगा मुझ पर ऐसा न्याय मत कीजिए प्रभु अगर आप चाहें तो आप समुद्र पर सेतु बना कर ये समुद्र पार कर सकते हैं आपका ये सुझाओ ह हमें पसंद आया समुद्र देव, इस तरह तो हम दोनों की समस्या का हल निकल जाएगा। समुद्र किनारी भे श्री राम, लक्षमन और हनुमान जी के साथ ये सारा नजारा देख रहे थे। तभी बानरों ने आकर हनुमान जी से शिकायत की। राम जी उस गिलहरी की मनशा समझ गये। उन्होंने जाकर गिलहरी की पूच पर पाउं रख दिया। तभी गिलहरी चिलाई। ही राम, ही राम। गिलहरी की चीक पुकार सुनकर राम जी वहाँ पर आये। और उन्होंने गिलहरी को अपने हाथ में उठा कर पूचा। गिलहरी, इन बड़े-बड़े वालरों के बीज भला तुम क्या कर रही हो। प्रभु सेतु पर बड़े-बड़े पत्थर है, यह पत्थर आपके पाउं में न चुप जाए। इसलिए मैं रेत लाकर इन पत्थरों पर डाल रही हूँ। इससे आपकी राह कुछ आसान हो जाएगी। वानरों को आपकी सेवा करते देख, मेरे मन में भी अर्मान जागा, कि मैं अपने प्रभु की कुछ सेवा करू और इस राम सेतु में मैं भी अपना योगदान दू। गिलहरी, तुम्हारे रेत के कुछ कन डालने से भला क्या ही होगा। गिलहरी की बाते सुनकर राम जी बहुत प्रभावित हुए और फिर मुस्कुराते हुए बोले। गिलहरी, तु इतनी छोटी सी है। हनुमान ने जब तेरी पोच पर पाउं रखा, तो तुझे बहुत दर्ध हुआ होगा ना। बता, इसके लिए मैं हनुमान को क्या दंड़ दू। प्रभू, यह तो हनुमान जी के चर्णों की क्रिपा थी, कि उनके चरण मुझ पर पड़े, और मैं आपके हाथों में आगए, और मुझे आपकी क्रिपा मिले। तुम नन्ही सी जान हो, अतहा मेरे प्रती तुम्हारा ये समर्पित प्रेम अतुल्निय है। संसार में तुम जहां कहीं भी रहोगी, लोग तुम्हें देखकर मुझे याद करेंगे, और मेरी परम भक्त मानकर तुम्हें सदैव अच्छे दृष्टी से देखेंगे, मैं तेरी ये सेवा कभी नहीं भूलूँगा, रगुकुल पर तेरा ये एहसान रहेगा, युगों रामजी की उंगलियों के निशान धारियों के रूप में उस पर छब जाते हैं, तब ही से ये माना जाता है कि गिलहरियों के शरीर पर मौझूद धारियां और कुछ नहीं, बलकि भगवान रामकी उंगलियों के निशान रहे पौरानिक कथाओं के अनुसार भगवान राम ने त्रेता युग में सारे कारे संपन्न कर लिये थे और उनकी सारी लेलाएं समाप्थ हो चुकी थी धर्ती पर उनके जीवन की अवधी भी समाप्थ होने का समय आ चुका था लेकिन समय समाप्थ होने के बाद भी मृत्यों के देवता यम्राज भगवान राम की समीप उनके प्राण हरने नहीं आ पा रहे थे क्योंकि रामदू थनुमान भगवान राम के प्राण रक्षक थे जो स्वयम महाकाल का एक रूप है और महाकाल से उनके आराध्य भगवान राम के प्राण चीनने की हिम्मत ना तो किसी काल में थी और ना ही किसी अन्य देवता में काल चक्र और समय चक्र को आगे बढ़ाने के लिए भगवान राम की मृत्यू होना जरूरी था ऐसे में भगवान राम ने एक उपाय निकाला और अपनी एक अंगूठी महल के किसी छेद में गिरा दी और हनुमान जी से बोले हनुमान मेरी प्रिया अंगूठी धर्ती में वहां उस छेद में चली गई है क्या तुम पाताल लोग से मेरी अंगूठी ढूंड कर ला सकते हो प्रभू बस इतनी सी बात मैं अभी जाता हूँ और शिग रही आपके अंगूठी ले कर आता हूँ हनुमान जी अंगूठी धूनने पाताल लोग में चले गए वो अंगूठी को पकड़ने जाते और वो और नीचे चली जाते हनुमान जी पाताल लोग में पहुँचे वहां वो नागों के राजा नागराज से मिले नाग्राज ने उन्हें अंगूठियों से भरा एक कक्ष दिखाया इस कक्ष में बहुत सारी अंगूठी रखी हुई है आप प्रभु राम की अंगूठी ढूंड सकते हैं यहां तो बहुत से अंगूठियां पड़ी है इन मैंसे प्रभु राम की कौन सी है ये मुझे देखना होगा राम जी की युक्ती काम आ गई हनुमान जी अंगुठी ढूनने लगे इसमें उन्हें काफी समय लग गया हनुमान जी को अयोध्या में न देख कर यम्राज ने अयोध्या में प्रवेश किया और वेग संत का रूत धारण कर भगवान राम जी के महल में पहुच गए तब संत के भेश में यम्राज भगवान राम से मिले और भगवान राम से बोले प्रभु आपको मुझे वचन देना होगा कि हम दोनों की बातों को गुप्त रखा जाए और जो कोई भी हमारी बातों को सुने उसे मृत्यु दंड दिया जाए आप निश्चिंत रहिए मैं इसी क्षण सभी द्वारपालों को बाहर भेज देता हूँ राम जी ने लक्षमन को बुलाया और उनसे कहा लक्षमन ये मुनिवर मेरे साथ कुछ कंभीर वारता लाप करना चाहते है तब तक तुम द्वार पर ही पहरा देना और कोई भी अंदर ना आने पाए इस बात का ख्याल रखना वरना तुम मृत्यु दंड को प्राप्त हो जाओगे जो आग्या भीया मैं आपके आदेश का पालन करूँगा कि इस संसार से समस्त जीव जन्तु एवं प्राणियों का प्राण हरना और ये मेरा धर्म भी है मैं भगवान शिव और ब्रह्मा की आग्या से आप से ये कहने आया हूँ कि आपने जो अपना समय स्पृत्वी लोग पर निश्चित किया था वो समय पूरण हो चुका है और अब आपको अपने धाम लोट जाना चाहिए इससे सभी देवी देवताओं में आपको विश्णु सरूप में देखकर उट्साह की लहर दोड़ जाएगी इस पर भी हे प्रभू आपको कुछ और समय इस पृत्वी लोग पर विताना है तो आप रह सकते हैं भगवान राम तो अंतर्यामी है वो यमराज की बातों को सुन कर मंद मंद मुस्कुरा रही थे भगवान राम और यमराज के बीच वारतालाप चली रही थी कि इतने समय में भगवान राम के महल में दुर्वासा रिशिया पहुँचे प्रणाम गुरुवर कहिए मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ हमें भगवान राम से मिलना है अभी तुरंथ गुरुवर महराज भहिया राम अभी किसी से नहीं मिल सकते उन्होंने किसी को भी कक्षमे ना आने का आदेश दिया है मैं उनके समक्ष नहीं जा सकता लक्षमन की बातों को सुनकर दुर्वासा रिशी को क्रोध हा गया और वो श्राब देने लगे मेरा इतना घोर अपमान अगर मुझे राजा राम से नहीं दिलने दिया गया तो मैं पूरी अयोध्या नगरी को अपने श्राब से जला कर भस्म कर दूँगा अगर मैं नहीं भाईया के महल में जाने दूँ तो सिर्फ मुझे ही मृत्युदंड मिलेगा लेकिन अयोध्या नगरी तो बच जाएगी गुरुवर मैं भाईया को आपके आने की सूचना दे कर आता हूँ लक्षमन भगवान राम के कक्ष में चले गए लक्षमन को सामने दे भगवान राम चौग गए और यमराज अंतर ध्यान हो राम जी दुखी हुए कि एक राजा होने के नाते उन्हें लक्षमन को मृत्यू दंड देना होगा राम जी ने अपने कुल गुरु से इस विशे में वारतालाब किया लक्षमन ने गुरुदेव और राम जी के बीच हुआ वारतालाब सुन लिया और वे श्री राम से बोले भाया आप मेरा त्याक मत करना मैं ये सहन नहीं कर पाऊंगा आपके वचन का पालन करते हुए मैं स्वयम ही अपने शरीर का त्याक कर दूँगा लक्षमन ने अपने भ्राता श्री राम का वचन निभाने के लिए अयोध्या की सर्यू नदी में समाधी लेकर शेश नाक का रूप ले लिया और फिर भगवान विश्णू के निवासस्थान शीर सागर में जाकर उत्पन हो गए उसके बाद भगवान राम भी लक्षमन के वियोग में थे उन्होंने भी सर्यू नदी में जाकर जल समाधी ले ली और अपने परम धाम को चले गए उसके पश्चात हनुमान जी जब अंगुठी लेकर वापिस लोटे तो प्रभू राम को मेहल में ना पाकर हनुमान जी बहुत दुखी हुए प्रभू आपने जान बूच कर मुझे पाता लोक में भीजा था ताकि मैं आपको रोक ना सकूँ प्रभू आपकी आज्या पाकर मैं धर्ती पर ही रहूँगा और जहां कहीं भी आपके नाम का भजन और कीर्तन होगा वहां मेरी कृपा हमेशा बनी रहेगी हनुमान जी को भगवान राम जी से अमर्ता का वर्दान प्राप्त है इसलिए कहते हैं कि आज भी जहां कहीं पर भी भगवान राम के नाम का भजन कीर्तन होता है वहां हनुमान जी अवश्य आते हैं और भगतों को अपना आशिरवाद देते हैं